अब हम स्टोर ऑपरेशन के दूसरे मेन प्रिंसिपल को डिस्कस करने लगे हैं। वो प्रिंसिपल है प्रिंसिपल साइनेज। तो साइनेज क्या है actually? So you have to provide all relevant information using signage to meet the customer needs. Actually जो चीज़ कस्टमर से कम्युनिकेट कर रही है सबसे पहले, दैट इज़ द साइनेज. बंदों के से भी पहले, पर्सनल से भी पहले, प्रोडक्ट के अलावा जो सबसे पहले चीज़ कम्युनिकेट करती है वो साइनेज है। जैसे ही कस्टमर स्टोर में एंटर हुआ, उसने सबसे पहला साइनेज जो देखा वो पार्किंग का था। So signage actually is the information for the customer, और जो कि कस्टमर की नीड को पूरा करने में हमें हेल्प करती है। सबसे पहले अगर हम ब्रेनस्टॉर्मिंग कर लेते हैं क्विक कि what are the different kinds of signage जो कि do you see in store. जब हम किसी स्टोर के अंदर एंटर होते हैं, जिस तरह मैंने अभी एग्जांपल दी आपको कि हमारे पास सबसे पहला साइनेज जो हम देख रहे होते हैं वो हमें पार्किंग का नज़र आता है। फिर हम थोड़ा सा और इसको सोचते हैं कि और कौन सा साइनेज हमें किसी रिटेल स्टोर के अंदर नज़र आता है, तो वो उसके बाद एंट्रेंस का साइनेज नज़र आता है कि स्टोर की एंट्रेंस यहाँ पर है, आपने स्टोर के अंदर यहाँ से एंटर होना है। जब स्टोर के अंदर आप एंटर होते हैं सो फिर देन आपको स्टोर के लेआउट या स्टोर का मैप, उसके बारे में आपको कोई गाइडलाइन, कोई साइनेज नज़र आता है। इसी तरीके से आपको कुछ साइन नज़र आएगा इंस्ट्रक्शंस के हवाले से। इसी तरीके से आपको कोई साइन नज़र आएगा वॉशरूम इस तरफ है, आपको साइन नज़र आएगा कि लॉकर्स इस तरफ मौजूद हैं, आपको साइन नज़र आएगा कि आफ्टर सेल सर्विस काउंटर इस तरफ है, आपको साइनेज नज़र आएगा कि ट्रॉली यहाँ से आपने लेनी है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि विजिबल हैं, लेकिन ऑफ कोर्स कुछ साइनेज ऐसे हैं जो कि उसको हेल्प करते हैं अंडरस्टैंड करने में। सो आप अपने आप को वर्चुअली एक स्टोर के अंदर एज्यूम करें और आप देखें कौन-कौन से साइनेज ऐसे हैं जो कि आपको नज़र आते हैं, जो कि आपको नोटिस करते हैं और जो कि एक्चुअली आपको हेल्प करते हैं आपकी नीड्स को पूरा करने के लिए। सो आपने ट्रॉली के साइनेज देख लिया और फिर उसके बाद जब आप आगे मूव करते हैं तो आपको डिफरेंट डिपार्टमेंट के साइनेज भी नज़र आते हैं। फॉर एग्जांपल आपको नज़र आया कि ये ग्रॉसरी यहाँ पर मौजूद है, टॉयलेटरीज़ यहाँ पर मौजूद है, बेवरेजेस का साइनेज आपको नज़र आएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स का साइनेज नज़र आएगा। सो डिपार्टमेंट के साइनेज आपको नज़र आते हैं जो कि गाइड करते हैं आपको कि ये डिपार्टमेंट इस तरफ है। फिर उस डिपार्टमेंट के अलावा हम आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि ओके इस डिपार्टमेंट के अलावा अब कौन सी प्रोडक्ट कैटेगरी किधर मौजूद है, फिर उस प्रोडक्ट कैटेगरी का साइनेज मौजूद होता है। फिर उस प्रोडक्ट कैटेगरी के अलावा फिर आपको नज़र आता है कि कौन सी प्रोडक्ट कहाँ मौजूद है, तो वो प्रोडक्ट का साइनेज क्या है। तो अगेन डिफरेंट तरह के साइनेज हमें हेल्प करते हैं अंडरस्टैंड करने के लिए, हमें हेल्प करते हैं अपने आप को अपनी रिक्वायर्ड प्रोडक्ट को ढूंढने में और अपनी रिक्वायर्ड सर्विसेज को ऑब्टेन करने के लिए।
नॉर्मली हमारे पास दो तरह के साइनेज हैं वो मौजूद होते हैं किसी भी रिटेल स्टोर के हवाले से। नंबर वन हम बात कर रहे होते हैं इनसाइड साइनेज जो कि इनसाइड ऑफ द स्टोर हैं, और नंबर टू हमारे पास जो साइनेज हैं वो outside of the store normally होते हैं। अच्छा, हर स्टोर में हर तरह के कंट्री के अंदर डिफरेंट एग्जांपल्स होंगी। ऑफ कोर्स कुछ लीगल रिक्वायरमेंट हैं, कुछ लीगल लेजिस्लेशंस हैं जो कि हर कंट्री के अंदर डिफरेंट हैं विद रिस्पेक्ट टू साइनेज, और कुछ बेसिक कस्टमर की नीड्स के अकॉर्डिंगली भी है। जिस तरीके से अगर मैं स्टोर के अंदर की बात करता हूँ, इनसाइड स्टोर की एग्जांपल की बात करता हूँ, तो दो तरह के साइनेज हमारे पास हैं। नंबर ए हमारे पास, ए हमारे पास है परमानेंट साइनेज और बी हमारे पास है नॉन परमानेंट साइनेज। अब परमानेंट साइनेज कौन से हैं? परमानेंट साइनेज वो एक्चुअली साइनेज है कि जो कि अपनी जगह के ऊपर फिक्स हैं, जो कि लगे हुए हैं, जो कि आप चेंज नहीं करते हैं। एग्जाम्पल, आप स्टोर के अंदर अगर कोई इमरजेंसी एग्जिट के साइनेज देखते हैं या इन जनरल किसी भी जगह के ऊपर आप इमरजेंसी एग्जिट का साइन देखते हैं, so that is actually a permanent signage. वो रोज़ या पंद्रह दिन बाद या एक महीने बाद या छः महीने बाद वो चेंज नहीं होता कि अब इमरजेंसी एग्जिट इस तरफ नहीं है, अब वो दूसरी तरफ है। सो because the product, जो चीज़, जो इंफॉर्मेशन है वो फिक्स है, सो साइनेज की नेचर भी परमानेंट है। इसी तरीके से अगर स्टोर का नाम है, उसका साइनेज है, so that is again fix signage, a permanent signage. Department का नाम है, that is again a permanent signage. जो एंड कैप्स हैं, एंड कैप एक्चुअली वो जगह है जो कि जहाँ पर आयल आपकी ख़त्म होती है, शेल्फ का कॉर्नर होता है, वो आपकी एंड कैप होती है, जिसको नॉर्मली हेड शेल्फ भी कहा जाता है। सो, वहाँ पर जो साइनेज लगा है, जहाँ लगा हुआ है, that is also permanent signage. Product की फैमिली का कि यहाँ पर ऑयल है, यहाँ पर घी है, यहाँ पर टी है, यहाँ पर ग्रीन टी है, यहाँ पर ब्लैक टी है, यहाँ पर कॉफ़ी है, यहाँ पे कॉफ़ी विद मिल्क है, यहाँ पे कॉफ़ी बीन्स हैं। So what the product family जितनी भी है उसके जो साइनेज होंगे that will be permanent signage. इसी तरीके से मैंने आपको इमरजेंसी एग्जिट की एग्जांपल की दी, तो ये भी कंसिडर्ड होगा परमानेंट साइनेज के अंदर। और नॉर्मली इमरजेंसी एग्जिट का साइन जो है वो आपको स्टोर के इनसाइड ही नज़र आता है। कुछ साइनेज ऐसे होंगे जो कि नॉन परमानेंट साइनेज होंगे, जिसको मैंने यहाँ पर बी से रेफर किया है। सो नॉन परमानेंट साइनेज क्या है? वो साइनेज हैं जो कि नॉर्मली प्रोडक्ट से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट या प्राइसिंग के साइनेज जो है they keep on changing. Price हर रोज़ या हर हफ्ते या हर पंद्रह दिन बाद या हर महीने चेंज हो रही है, वो प्रोडक्ट चेंज हो रही है, उसकी प्राइसिंग चेंज हो रही है। कभी वो प्रमोशनल प्राइस है, कभी वो नॉन प्रमोशनल प्राइस है, कभी वो बहुत अच्छी ऑफर के ऊपर है, कभी वो एवरीडे लो प्राइस के ऊपर है। So the signage of the product, the article is actually non permanent in the store.
अगर हम आउटसाइड ऑफ the store की बात करते हैं एज एन एग्जांपल, सो वो तमाम कस्टमर की इंफॉर्मेशन जो बाहर मौजूद है कस्टमर के लिए एज ए फिक्स साइनेज या as a non permanent signage as a permanent signage, वो आउटसाइड है। नॉर्मली जो आउटसाइड साइनेज हैं ये सारे परमानेंट साइनेज होते हैं मोस्ट ऑफ the cases के अंदर। जिस तरीके से स्टोर की एंट्रेंस पे उसका नाम है, जिस तरीके से एंट्रेंस का बोर्ड है, जिस तरीके से मॉस्क की तरफ निशान है, जिस तरीके से लॉकर रूम की तरफ निशान है, सो वो तमाम आउटसाइड क्या ट्रॉली एरिया की एग्जांपल है। कुछ स्टोर में ट्रॉली इनसाइड एरिया में आती है, कुछ स्टोर्स में ट्रॉली एरिया is outside. तो दोनों सूरतों में उसके ऊपर जो साइनेज है वो परमानेंट साइनेज के तौर पर कहलाता है। अगर हम परमानेंट साइनेज की कुछ एग्जांपल्स इवन जल्दी से क्विकली स्टोर के पर्सपेक्टिव में इवैल्यूएट करें तो अगर आप देखते हैं मैं एक स्टोर के अंदर एंटर हुआ तो मेरे पास स्टोर का मैप है, मैप ट्रॉली है जो कि नंबर वन के अंदर विजिबल है। नंबर वन के अंदर स्टोर का मैप आपको गाइड करता है कि स्टोर में कौन सा डिपार्टमेंट कहाँ पर है, जो कि नॉर्मली तमाम स्टोर्स के अंदर एंट्रेंस के ऊपर लगा होता है। As you enter into the store you will see either on your left और your right. Mostly it is observe that is it is on the left के ऊपर ये एक स्टोर का मैप लगा होता है जो कि गाइड करता है कस्टमर को कि अगर आपको फिश डिपार्टमेंट जाना है तो कहाँ होगा एक्चुअली इस पूरे स्टोर के अंदर फिश डिपार्टमेंट। सो, जो परमानेंट साइनेज है ये स्टोर का जो लेआउट है ये एक्चुअली परमानेंट साइनेज के तौर पे कंसिडर किया जाता है। इसी तरीके से डिपार्टमेंट की ब्लाइंड्स, फूड की एग्जांपल हमारे पास मौजूद है। यहाँ पर ऊपर अगर बेकरी लिखा हुआ है, मीट लिखा हुआ है, फ्रूट्स लिखा हुआ है, वेजिटेबल्स लिखा हुआ है, सो डेयरी लिखा हुआ है, सो वो डिपार्टमेंट का जो ब्लाइंड है वो एक्चुअली भी परमानेंट साइनेज के तौर पर कंसिडर की जाती है। इसी तरीके से थर्ड एग्जांपल हमारे पास है, अगर आप देखते हैं तो वर्टिकल बैनर्स हैं या हॉरिजॉन्टल बैनर्स हैं, जो कि वर्टिकल बैनर्स की ये एग्जांपल हमारे पास है और हॉरिजॉन्टल बैनर की एग्जांपल भी हमारे पास मौजूद है। ये भी परमानेंट साइनेज है क्योंकि they remains the same, product अंदर चेंज हो सकती है, सप्लायर्स अंदर चेंज हो सकते हैं, प्रोडक्ट की जो बैनर्स हैं they will with vertical and horizontal banner they are actually the permanent signage. Quickly मैं डिस्कस करता हूँ नॉन परमानेंट साइनेज को भी। सो आर्टिकल इंफॉर्मेशन, जिस तरीके से प्राइस है, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन है, प्रमोशन इंफॉर्मेशन है, ये सारी इंफॉर्मेशन नॉन परमानेंट साइनेज कहलाती है। जिस तरीके से अगर हम एक एग्जांपल देखें and we want to observe both कि इसमें परमानेंट और नॉन परमानेंट कौन सा है, तो स्टोर की एग्जांपल मैंने यहाँ एक रियल टाइम पे दी हुई है कि स्टोर का जो नंबर यहाँ लिखा हुआ है कि ये ग्रॉसरी डिपार्टमेंट इस आइल या इस पैसेज के अंदर है, तो ये एक्चुअली परमानेंट साइनेज है। लेकिन जो इंफॉर्मेशन प्रोडक्ट से रिलेटेड है उसकी प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन है, उसकी प्राइसिंग है, वो एक्चुअली नॉन परमानेंट साइनेज है। ये जो प्रोडक्ट्स के ऊपर you can see this pricing, ये सारी प्राइसिंग जो है ये एक्चुअली ये जो आपको नज़र आ रही है प्रमोशनल इन्फॉर्मेशन है या प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन है या उसकी प्राइसिंग है, ये नॉन परमानेंट साइनेज की एग्जांपल है। तो साइनेज एक कम्युनिकेशन है रिटेलर की तरफ से टू द कस्टमर। तो it has to be very clear, it has to be in और सच अ वे कि कस्टमर को जो रिक्वायर्ड चीज़ है वो पूरी फुलफिल हो, और वो साइनेज बेशक परमानेंट हो बेशक नॉन परमानेंट हो, if the customer need is been addressed, इसका मतलब ये है कि रिटेलर सक्सेसफुल है अपनी एफर्ट में। सो ये principle is one of the key principles in making a retailer a success story.